Hey everyone, welcome back to our channel Trust City Property Guru. मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त एंकर तरन्नुम। तो आज इस वीडियो में मैं आपको रिव्यू करने वाली हूं ये three plus one B H K apartment. Guys देखिए कितना सुंदर अपार्टमेंट है ये। इसके साइज की बात करेंगे तो 264 स्क्वायर यार्ड इसका साइज रहने वाला है। प्रोजेक्ट की बात करूंगी तो आज का हमारा प्रोजेक्ट है by the name Gulnaar Meadows, जो लोकेटेड है 0 किलोमीटर फ्रॉम Chandigarh. हाईवे की बात करूंगी तो ये कनेक्टेड रहेगा आपके पटियाला Chandigarh हाईवे से। कंप्लीट 4 एकड़ का टाउनशिप है जिसमें आपको फ्लैट्स मिल जाते हैं three B H K, three plus one B H K with S plus four concept. Lift भी रहेगा, स्टेयरकेस भी प्रोवाइडेड रहेगा uh, अगर आपको अपने फ्लैट के लिए ट्रेवल करना है तो। अम्यूनिटीज़ भी बहुत सारी हैं प्रोजेक्ट में, जैसे कि आपका क्लब हाउस आ जाएगा जिसमें आपका मेडिटेशन एरिया आ जाएगा, आपका इंडोर गेम्स आ जाएंगे, swimming pool, gymnasium, banquet hall आ जाएगा जिसमें आपका सिक्सटी टू सेवेंटी पीपल्स का गैदरिंग इजीली हो जाएगा। तो फुल ऑफ अम्यूनिटीज़ ये आपका प्रोजेक्ट रहने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं हमारे इस आज के three plus one B H K का टूर विदाउट एनी डिले। आइए। So guys, this is the main entrance of our flat. Uh, ये रहेगा हमारा प्लस वन रूम जिसका साइज आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये अटैच वॉशरूम के साथ रहेगा आपका, uh, जिसमें आपका सारा फिटिंग्स जो है प्रीमियम रहने वाला है। सीट है आपका यहाँ पे, बाथिंग सेक्शन है, इनफ साइज है वॉशरूम का एंड रूम का भी। एंड देन आफ्टर अब हम चलेंगे हमारे सैंपल अपार्टमेंट के अंदर। आइए। So guys, this is our beautiful apartment जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें स्टार्टिंग में ही जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है आपका living space cum your drawing space जो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
बहुत ही डिसेंट साइज आपको यहाँ पे मिल रहा है इस ड्राइंग एरिया का, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप easily ten to twelve seater add कर सकते हैं, बीच में आपका राउंड टेबल भी आ सकता है। मतलब जितने भी बेस्ट तरीके से आप अपना ड्राइंग एरिया डेकोरेट करना चाहें, उसको अकोमोडेट करना चाहें, इजीली आप कर सकते हैं। सामने स्पेस मिल जाता है आपकी स्क्रीन के लिए। बहुत बड़ी वॉल है तो आप जितना मर्जी बड़ा एलईडी पैनल यहाँ पे बनाना चाहें, इस वॉल को किसी भी तरीके से डेकोरेट करना चाहें, आप इसको कर सकते हैं। इसी के साथ आपका बालकनी भी अटैच रहेगा, जो आपको फुल वॉल का विंडो यहाँ पे मिल जाता है विद टफन ग्लास। आइए, so this is our balcony guys. ये जो आपकी बालकनीज है यहाँ पे डिफरेंट फ्रेम्स में आ जाती हैं। कुछ आपको बिल्कुल ओपन मिलेंगी, कुछ ऐसे फ्रेम में मिल जाएंगी, कुछ में जो फ्रेम का डिजाइन है वो कुछ और है। आप अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। बालकनी के साइज की बात करेंगे तो काफ़ी अच्छा साइज है बालकनी का, जिसमें आप सिटिंग के लिए अपना अरेंजमेंट कर सकते हैं, झूला वगैरह लगा सकते हैं। एंड यही बालकनी जो है वो आपके फर्स्ट बेडरूम के साथ भी कनेक्टेड रहने वाली है। सो ये थी हमारी balcony and our drawing area. With this, let's move towards our living space and our dining area. तो एडजॉइनिंग योर ड्राइंग एरिया यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है अपना छोटा सा लिविंग स्पेस क्रिएट करने के लिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। एंड इसी के साथ यहाँ पे आ जाएगा हमारा डाइनिंग स्पेस। तो आप इस एरिया को, क्योंकि ये एरिया बहुत बड़ा आपको मिलने वाला है, तो इसको आप अपने तरीके से जितना ब्यूटीफुली आप इसको डेकोरेट करना चाहते हैं, जितनी चीज़ें आप इसमें ऐड करना चाहते हैं, आप इजीली कर पाएंगे। यहाँ पे आपका डाइनिंग टेबल आ जाएगा, इस तरफ आप अपना क्रॉकरी यूनिट भी रख सकते हैं, इस तरफ आपका लिविंग स्पेस है, देन इस तरफ भी आप अपना कुछ डेकोरेटिव आइटम्स रख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं इन्होंने भी अपनी रखी हुई है। So this was our drawing, dining and our living space. इसी के साथ यहाँ पे आ जाएगा हमारा किचन। सो किचन का स्पेस काफी अच्छा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कम्प्लीटली मॉडुलर किचन रहने वाला है। इस साइड आपका कुकिंग काउंटर आ जाएगा, जहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है चिमनी के लिए, हॉब के लिए, आपका कैबिनेट्स आ जाएंगे आपके। And coming to this side, यहाँ पे आ जाता है आपका sink with this faucet and ऊपर आपके कैबिनेट्स आ जाते हैं, जहाँ पे आप अपने यूटेंसिल्स वगैरह वॉश करके यहाँ पे रख सकते हैं। सबसे स्टार्टिंग में यहाँ पे मिल जाता है आपको रेफ्रिजरेटर के लिए स्पेस। तो आ, काफ़ी बड़ा रेफ्रिजरेटर यहाँ पे इन्होंने लगा रखा है फॉर द सैंपल, तो आप यहाँ से आइडिया ले सकते हैं कितना बड़ा रेफ्रिजरेटर आप यहाँ पे लगा सकते हैं। एंड इसी के साथ हमारा बालकनी भी अटैच रहेगा।
तो बालकनी का साइज काफ़ी अच्छा है आपका, जैसे कि आप देख सकते हैं वहाँ तक आपकी बालकनी रहने वाली है। आपके सेकंड रूम के साथ एंड आपके थर्ड बेडरूम के साथ, दोनों के साथ कनेक्टेड रहेगी एंड आपके किचन के साथ कनेक्टेड रहेगी। टैप्स वगैरह भी प्रोवाइडेड हैं, तो इनकेस जैसे वॉशिंग वगैरह का कोई एक्टिविटी होता है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आ जाता है आपकी गैस पाइपलाइन का स्पेस, तो अपना सिलेंडर वगैरह जो भी है वो यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। सो, ये थे हमारे घर के outer parts, our drawing space, living space, dining and our kitchen. अब चलेंगे रूम्स की तरफ। तो यहाँ है हमारा first bedroom. So look at the space guys, बहुत ही uh, अच्छा स्पेस मिल रहा है आपको, डिसेंट स्पेस मिल रहा है रूम में, जहाँ पे आप अपना बेड लगा सकते हैं, साइड टेबल्स एडजस्ट कर सकते हैं। इतना स्पेस बच जाता है कि एक चेयर या फिर एक काउच आप अपने रूम में ऐड कर सकते हैं, तो काफ़ी अच्छा स्पेस है। सामने वाली वॉल पे आपका एलईडी पैनल के लिए स्पेस आ जाएगा, जहाँ पे आप अपना स्क्रीन लगा सकते हैं। काफ़ी बड़ी वॉल है, अपने तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आ जाएंगे हमारे कबर्ड्स। सो इनका लेआउट स्पेस आप देख सकते हैं। रूम के साथ आपका बालकनी अटैच रहेगा, जो मैंने आपको ड्राइंग एरिया से दिखाया था। गाइस ऊपर आप ये जो लाइट देख रहे हैं ना, बहुत ही यूनिक सा लाइट है, बहुत कम जगह पे आपने देखा होगा, तो आप आइडियाज भी ले सकते हैं अपने रूम को डेकोरेट करने के लिए। एंड then after यहाँ पे आ जाता है हमारा वॉशरूम। सो गाइज यहाँ पे ना ये वॉशरूम आपको काफी बड़ा मिल रहा है, क्योंकि ये जो रूम मैंने आपको दिखाई ये आपका मास्टर बेडरूम है, तो ऑब्वियसली मास्टर बेडरूम का मास्टर वॉशरूम। अंदर ही आपके सारे कबर्ड्स रहेंगे काफी अच्छे स्पेस के साथ। स्टार्टिंग में ही आपका बेसिन आ जाएगा, यहाँ पे जैगवार के सारी फिटिंग्स रहने वाली हैं। Then your seat and your bathing section. और टाइलिंग की बात करूंगी, फुल वॉल लेंथ का टाइलिंग रहेगा आपका, एंड जो फ्लोरिंग है वो सारी आपकी एडजस्टेड आ जाएगी। एंड जो मास्टर बेडरूम है उसमें जो आपका फ्लोरिंग रहेगा वो आपका वुडन फ्लोरिंग रहेगा। सो, ये था हमारा फर्स्ट बेडरूम। अब यहाँ है हमारा सेकंड बेडरूम। सो फर्स्टली तो आप रूम देखें, काफ़ी अच्छा साइज है, अगेन मैं बोलूँगी। और इस फ्लैट के जितने भी रूम्स हैं ना गाइस, बहुत ही डिसेंट साइज के साथ आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सेंटर में बेड है आपका, साइड टेबल्स हैं, वहाँ पे एक चेयर रखने की जगह बच जाती है बेड के बाद भी। यहाँ पे हमारे कबर्ड्स आ जाएंगे, जैसे आप देख सकते हैं, विद इनफ साइज। एंड सामने वाली वॉल पे यहाँ पे आ जाएगा आपका एलईडी पैनल के लिए स्पेस, जहाँ पे आप अपना स्क्रीन लगा सकते हैं। एंड बेड रखने के बाद, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक चेयर काउच रखने का स्पेस बच जाता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। And here comes our washroom. So इस वॉशरूम को कनेक्ट करने के दो तरीके हैं, आप रूम से भी कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से भी आ सकते हैं, क्योंकि दो दरवाजे आ जाते हैं तो आपके जो गेस्ट वगैरह होंगे वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं। And it can be your guest bedroom.
सो uh, यहाँ पे आ जाएगा बाथिंग सेक्शन आपका, यहाँ पे सीट आ जाएगी एंड यहाँ पे आ जाएगा आपका बेसिन, मिरर वगैरह सामने रहेगा। आप अपने तरीके से अपना वॉशरूम जो है वो डेकोरेट कर सकते हैं। आइए अब यहीं से चलते हैं बाहर एंड इस साइड आ जाएगा हमारा third bedroom. Again look at the size of the bedroom. Centre में आपका इतना बड़ा बेड है जिसका डिज़ाइन मुझे बहुत अच्छा लगा। रूम का जो थीम है वो भी बहुत यूनिक है, आप यहाँ से आइडियाज़ भी ले सकते हैं। ये लाइटिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं दोनों साइड, ये भी बहुत यूनिक है। तो इस रूम में भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। इस साइड आपके कबर्ड्स आ जाएंगे, बालकनी अटैच रहेगी जो मैंने आपको किचन से दिखाई थी। सामने वाली वॉल पे आ जाएगा आपके एलईडी पैनल के लिए स्पेस, जो जहाँ पे आप अपना स्क्रीन लगा सकते हैं। गाइज अगर आप ध्यान देंगे ना तो घर में अलग-अलग जगह पे ना आपको ऐसे आर्ट पीस देखने को मिल जाएंगे। तो आप भी ऐसी चीज़ें अपने घर में ऐड कर सकते हैं ताकि आपका घर और भी ज़्यादा एलिगेंट और भी ज़्यादा प्रीमियम लगे, क्योंकि ये चीज़ें बहुत अट्रैक्ट करती हैं हमारे गेस्ट वगैरह को। सो एंड यहाँ आ जाता है हमारा वॉशरूम। अगेन बेसिन आ जाएगा स्टार्टिंग में, seat, your bathing section, partition वगैरह लगा के आप इसको बिल्कुल सेपरेट भी कर सकते हैं। फ्लोरिंग सारा एंटीस्किड आ जाएगा, फुल वॉल लेंथ की टाइलिंग है with matte finish. So guys this was our three plus one B H K. अब मैं आपको पूरा रिव्यू कर चुकी हूँ, पूरा फ्लैट दिखा चुकी हूँ। I am sure आपको बहुत अच्छे आइडियाज़ भी मिल गए होंगे अपने रूम को डेकोरेट करने के लिए, अपने घर को डेकोरेट करने के लिए। एंड I am sure कि आपको ये अपार्टमेंट बहुत अच्छा लगा होगा क्योंकि बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से बनाया गया है। लेआउट भी बहुत अच्छा है, स्पेस रूम का भी बहुत अच्छा है, आपके वॉशरूम्स भी बहुत अच्छे हैं। अगर लिविंग डाइनिंग की बात करें, इसका स्पेस भी बहुत अच्छा है, ड्राइंग का स्पेस भी बहुत अच्छा है एंड जो किचन है वो भी आपको कम्प्लीटली मॉडुलर मिल रहा है। बालकनीज का साइज भी आपका काफ़ी वाइड रहने वाला है। तो अगर आपको इसकी कोई भी क्वेरी चाहिए और कुछ भी आपको पूछना है, स्क्रीन पे आपके नंबर आ रहा होगा, आप हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी सेल्स टीम आपको असिस्ट करेगी। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और वीडियो में। Till then tata, bye bye.